Hello dear students, welcome back in your best channel M S coaching institute. Friends, आज मैं एक नया सीरीज शुरू कर रहा हूं chemistry के अंदर में, और इस सीरीज का मेरा मेन टारगेट ये है कि chemistry को अगर आपको स्ट्रांग बनाना है, क्योंकि chemistry को लेकर के बहुत सारे स्टूडेंट के मन में डर होता है, तो मेरा मानना ये है कि अगर आप इस सब्जेक्ट में कमांडिंग चाहते हैं तो आपको इनके basic terms, basic कॉन्सेप्ट आने चाहिए। तो मैं वन बाय वन इनमें जो इंपॉर्टेंट टर्म्स, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं। मैं आज जो पहला टॉपिक लिया हूं that is valency. Valency क्या होता है आज मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा, तो video आखिर तक देखिएगा, आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ बेनिफिट जरूर मिलने वाला है, कुछ ना कुछ नए तरीके से आपको समझने को मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहां पर valency का जो डेफिनेशन होता है वो क्या होता है, the combining capacity of an atom is known as its valency. Combining capacity of atom, जब कोई एक एटम किसी दूसरे एटम से कंबाइन होता है तो बोल रहा है कि उनके कंबाइन होने की कैपेसिटी को इसकी valency कहते हैं। या बोल रहा है the number of bonds that an atom can form as a part of compound is expressed by the valency of the element. बोल रहा है दूसरा तरीका ये आप बोल सकते हैं valency का कि जब एक एटम दूसरे एटम से कंबाइन होता है तो कंबाइन होने की कंडीशन में एक एटम दूसरे एटम से क्या करते हैं, बॉन्ड्स बनाते हैं, और यही जो बॉन्ड्स बनते हैं यही क्या होते हैं, उसके valency के फॉर्म में एक्सप्रेस किए जाते हैं, लिखे जाते हैं। तो आइए, ये तो एक थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट था, एक डेफिनेशन था। अब इनको वन बाय वन हम लोग थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं और इन्हीं चीजों को थोड़ा सा अच्छे से समझते हैं। सबसे पहला चीज यहां पर यह आएगा कि जैसा कि यहां डेफिनेशन में आया है the combining capacity of an atom, एक एटम किसी दूसरे एटम से क्यों कंबाइन होता है, तो मैंने यहां पर इसी चीज को लिखा हुआ वाई एलिमेंट्स कंबाइन। एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से क्यों कंबाइन होगा, उसके कंबाइन होने का कोई ना कोई पर्पस, कोई ना कोई एम तो होना चाहिए। तो यहां पर मैं आपको बता दूं दो तरीका है, दो कॉन्सेप्ट है जिसे आपको जानना चाहिए कि कंबाइन होने का मेन पर्पज क्या होता है। जैसा कि हम इंसानों को अगर देखा जाए तो हम लोगों के भी अपने लाइफ का कोई ना कोई आइडियल पर्सन होता है जिनके जैसा या जिनके कैरेक्टर के बेस पर हम अपने आप को बनाना चाहते हैं और उनकी तरह अचीवमेंट को पाना चाहते हैं। ठीक वैसे ही इन chemistry की दुनिया में भी एलिमेंट्स या एटम भी ठीक इसी तरह का कुछ बिहेवियर शो करते हैं। इन एलिमेंट्स में जब आप पीरियोडिक टेबल को जानते होंगे, देखे होंगे, समझे होंगे या सुने होंगे तो आपको पता होगा कि कुछ इनर्ट एलिमेंट्स होते हैं जिन्हें हम नोबल गैस भी कहते हैं, जिन्हें हम जीरो ग्रुप में पीरियोडिक टेबल में रखते हैं। ये वो लोग होते हैं जो कभी भी, इनर्ट का मतलब होता है निष्क्रिय, इनएक्टिव, मतलब ये एलिमेंट किसी भी दूसरे अदर एलिमेंट से रिएक्शन करना पसंद नहीं करते हैं। अब ऐसा क्यों? क्योंकि इनका बोला जाता है कि valence she'll में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाता है और यही एक ऐसा कंडीशन है कि अगर किसी भी एलिमेंट के valence she'll में एट इलेक्ट्रॉन हो जाए तो वो किसी से कंबाइन होने की जरूरत नहीं रखता है, वो इनएक्टिव फॉर्म में पड़ा रहता है। तो उन्हीं की तरह अदर एलिमेंट्स भी अपने valence she'll में एट इलेक्ट्रॉन को करने के लिए एक दूसरे से कंबाइन होते हैं, एक दूसरे से लेन देन करते हैं, एक दूसरे से शेयर करते हैं और उन लोगों का टारगेट क्या होता है कि मेरा भी एलिमेंटल valency में क्या हो जाए, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए। इनर्ट एलिमेंट का एग्जाम्पल अगर हम लें तो है helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। ठीक है, तो जब ये एलिमेंट जो है इनर्ट गैस जैसा जिसके valence she'll में एट इलेक्ट्रॉन है। हाँ दोस्तों, एक चीज और मैं बता दूं, इनर्ट गैस का कॉन्फ़िगरेशन जब आप देखेंगे तो हीलियम एक ऐसा इनर्ट है जिसके valence she'll में दो इलेक्ट्रॉन होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये एक्सेप्शन है, इसके वैलेंस में दो इलेक्ट्रॉन होते हुए भी ये इनर्ट में रखा गया। बाकी हमारे जितने भी आप इनर्ट एलिमेंट को देखेंगे, उनका कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो इनके valence she'll में एट इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। तो एक एक्सेप्शन है हीलियम का, इसको याद करिएगा कि एक्सेप्शन ये है कि हीलियम के valence she'll में दो इलेक्ट्रॉन है, फिर भी ये इनर्ट के कैटेगरी में आता है। तो मैं बात कर रहा था कि ये इनर्ट होने के लिए कोई भी एलिमेंट के valence she'll में electrons की कमी होगी, कुछ ज्यादा होगा, तो उसके बेसिस पर इलेक्ट्रॉन आठ इलेक्ट्रॉन करने के लिए वो एलिमेंट्स अपने आठ इलेक्ट्रॉन को कंप्लीट करने के लिए valence she'll में या तो अपने valence she'll से इलेक्ट्रॉन को donate करेंगे किसी दूसरे को, या किसी दूसरे से रिसीव करेंगे, या दो एलिमेंट के बीच में आपस में इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होगा। और यही जो कॉम्बिनेशंस होते हैं शेयरिंग, donate या रिसीव करना, इसी इलेक्ट्रॉन के डोनेशन और रिसीविंग से बॉन्ड बनता है। अब जितना इलेक्ट्रॉन donate, रिसीव या शेयर होगा उतना बॉन्ड बनता है एक एलिमेंट से दूसरे एलिमेंट के बीच में। आइए इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं तो और अच्छे से आपको समझ में आएगा।
जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैंने सोडियम लिया हुआ है और क्लोरीन को लिया हुआ है। अब मैं ये जानना चाहता हूं कि क्या ये आपस में जुड़ेंगे, और जुड़ेंगे तो इनके पीछे पर्पज क्या है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि पर्पज ये होता है कि ये दोनों लोग अपने valence she'll में इनर्ट गैस का कॉन्फ़िगरेशन, जैसा कि valence she'll में एट इलेक्ट्रॉन होता है, उस तरह का कॉन्फ़िगरेशन पाना चाहते हैं, क्योंकि उस लेवल पर इनका एनर्जी लेवल सबसे मिनिमम हो जाता है और ये काफी स्टेबल हो जाते हैं। तो जैसे हम आप अपने लाइफ में अचीवमेंट पाना चाहते हैं और उस अचीवमेंट को, जैसे हर किसी का एक टारगेट होता है और उस लेवल पर जाने के बाद वो स्टेबल हो जाते हैं, उनको लगता है कि हाँ मैंने अपने लाइफ का सबसे बड़ा एम जो बनाया था उसे पा लिया। उस जगह पर आपका एनर्जी लेवल, आप अपने आप में स्थिर हो जाएंगे, स्टेबल हो जाएंगे और आप अपने आप में सेटिस्फाइड हो जाएंगे। लेकिन जब तक आप अपने एम को अचीव नहीं करते हैं तब तक कंटिन्यू आप अपने पूरी एनर्जी के साथ में एम को पाने की कोशिश करते हैं। तो वैसे ये भी अभी अपने एम को पाने की कोशिश कर रहे हैं और इनका एम क्या है कि मैं इनर्ट गैस के जैसे कॉन्फ़िगरेशन रख लूं जिनके valence she'll में एट इलेक्ट्रॉन हो। तो आइए सोडियम का आपको जानते हैं कि सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक नंबर 11 होता है और क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक नंबर 17 होता है। अगर मैं इनकी कॉन्फ़िगरेशन को बना दूं तो सोडियम का फर्स्ट सेल में 2, 8 और 1 हो जाएगा, valence she'll में 1 इलेक्ट्रॉन हुआ। क्लोरीन का अगर हम बनाएं तो 2, 8, 7। अब ध्यान से देखिए, सोडियम को अगर इनर्ट गैस जैसा कॉन्फ़िगरेशन चाहिए तो या तो valence she'll में से 1 इलेक्ट्रॉन है, तो 8 पूरा करने के लिए या तो सामने वाले एटम से वो क्या ले, 7 इलेक्ट्रॉन रिसीव करे, जो कि पॉसिबल नहीं है, ऐसा नहीं होता है। तो इसके पास एक ऑप्शन है कि सोडियम अगर अपना एक इलेक्ट्रॉन किसी को दे दे, donate कर दे, तो इसके पास देखिए valence she'll में 8 इलेक्ट्रॉन बचेगा। अगर ये एक इलेक्ट्रॉन किसी को दे दे तो 8 इलेक्ट्रॉन बचेगा और कैसा बन गया, आइडियल गैस बन गया। ऐसे क्लोरीन को देखिए valence she'll में 7 इलेक्ट्रॉन है, अगर कहीं से या तो एक इलेक्ट्रॉन ये रिसीव करे या तो किसी को 7 इलेक्ट्रॉन ये अपना दे दे, लेकिन ये 7 इलेक्ट्रॉन दे नहीं सकता, इसीलिए एक इलेक्ट्रॉन ये रिसीव कर लेगा तो इसका भी 8 हो जाएगा valence she'll में इलेक्ट्रॉन, और इस तरह से ये दोनों लोग अपने नीड्स को पूरा करेंगे। तो यहां पर इस चीज को ध्यान दीजिएगा, सोडियम चाह रहा है कि मैं एक इलेक्ट्रॉन दे दूं, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन रिसीव करने वाला भी तो होना चाहिए। तो यहां पर क्लोरीन जो है एक इलेक्ट्रॉन उसको जरूरत है, मतलब दोनों का नीड्स यहां पर कंप्लीट हो जाएगा और दोनों अपने नीड्स को पूरा करके एक compound भी बना लेंगे, स्टेबल फॉर्म में भी हो जाएंगे। तो इसी वजह से इन दोनों के बीच में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का लेन देन होता है। तो सोडियम क्या करता है, अपना एक इलेक्ट्रॉन किसको दे देता है, क्लोरीन को दे देता है। ठीक है, जैसे ये दिया तो सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिए टू एट हो गया, और ये जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन पाएगा क्लोरीन तो बन जाएगा टू एट एट। और जब ये सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन देता है तो उस पर प्लस चार्ज, जितना देगा उतना प्लस लगाते हैं, उतना माइनस लगाते हैं। तो इसने एक इलेक्ट्रॉन दिया तो उस पर प्लस चार्ज, और इसने एक इलेक्ट्रॉन रिसीव किया तो उस पर निगेटिव चार्ज लग जाता है। अब इनका कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो गया। तो जब ये लेन देन इनके बीच में होती है तो इसी लेन देन की वजह से फाइनली एक compound बनता है जो बना सोडियम क्लोराइड। और यहाँ पर सोडियम और क्लोरीन के बीच में जितने इलेक्ट्रॉन का लेन देन हुआ वही बॉन्ड के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है। इसी को हम कहते हैं बॉन्ड फॉर्मेशन। ठीक है, तो इस तरह से इनके बीच में compound बन गया। अब यहाँ पर कितना बॉन्ड बना, एक बॉन्ड बना। एक बॉन्ड क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि इनके बीच में एक एक इलेक्ट्रॉन का लेन देन हुआ है। ऐसे ही अगर हम कैल्शियम ऑक्साइड की बात करें कि क्या ये बनता है, हाँ बनता है, हम तो जानते हैं, लेकिन कैसे बना होगा आइए इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। कैल्शियम, कैल्शियम के valence she'll में दो इलेक्ट्रॉन होता है और ऑक्सीजन के valence she'll में सिक्स इलेक्ट्रॉन होता है। मैं पूरा कॉन्फ़िगरेशन नहीं लिख रहा हूं ताकि आपको जल्दी समझ में आए। वैसे कैल्शियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाना चाहेंगे तो इसका एटॉमिक नंबर ट्वेंटी होता है, मैं बना भी देता हूं आपको। ट्वेंटी होता है तो इसका बनाएंगे तो हो जाएगा टू फर्स्ट सेल में, सेकेंड सेल में एट, थर्ड सेल में एट और लास्ट valence she'll में दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। ऐसे अगर हम ऑक्सीजन का बनाएं तो आठ होता है इसका एटॉमिक नंबर, तो क्या हो जाएगा टू और सिक्स। अब देखिए इसके valence she'll में दो इलेक्ट्रॉन है, इसके valence she'll में सिक्स इलेक्ट्रॉन है। तो डेफिनेटली ये अगर दो इलेक्ट्रॉन दे दे किसी को तो इसके valence she'll में अब कितना बचेगा, आठ इलेक्ट्रॉन। और अगर इसको दो इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो इसके भी valence she'll में अब कितना हो जाएगा, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। मतलब इस तरह से कैल्शियम अपना दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को देगा। तो जब कैल्शियम दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को देगा तो इसके ऊपर में प्लस टू चार्ज, और ऑक्सीजन ने दो इलेक्ट्रॉन रिसीव किया तो इसके ऊपर माइनस टू चार्ज लग जाता है। इस तरह से क्योंकि कैल्शियम ने ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन दिया है तो इनके बीच में कितना बॉन्ड बनेगा, दो बॉन्ड बनेगा। दो इलेक्ट्रॉन का लेन देन हुआ तो बॉन्ड कितना बना, दो बना। इस तरह से इनके बीच में लेन देन हुआ और फाइनली कैल्शियम ऑक्साइड का एक compound बन गया। तो इस लेन देन से जो compound बना, बॉन्ड बना, इन सब का एक ही पर्पज होता है कि किसी तरह मैं क्या करूं, अपने आइडियल गैस कॉन्फ़िगरेशन को पालूं। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से मैंने एक पोर्शन आपका कवर करवा दिया और यही बॉन्ड आपको valency के बारे में बताएगा। जैसे इसकी valency बोली जाए तो कैल्शियम की valency कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। ठीक है, ऑक्सीजन की valency कितनी होगी तो दो होगी। ठीक है, अब मैं थोड़ा सा और आपको एलिबरेट करता हूं कि when will donate share और receive electron, कब कोई एक एलिमेंट इलेक्ट्रॉन को donate करता है, कब कोई Share करता है और कब कोई receive करता है। तो ध्यान रखिएगा, जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप बनाते हैं किसी भी एलिमेंट का और उसकी valence she'll में valence she'll में इलेक्ट्रॉन या तो वन है या तो टू है या तो थ्री है, तो वो हमेशा donate करता है। अगर किसी एलिमेंट के valence she'll में चार इलेक्ट्रॉन है तो वो हमेशा Share करता है, और जब किसी के valence she'll में फाइव सिक्स सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं तो वो हमेशा receive करता है अपने ऑक्टेट को पूरा करने के लिए। तो valency क्या होगी, जिनके valence she'll में वन टू थ्री है तो उनकी valency यही सेम हो जाती है। अगर चार है तो इसकी भी valency चार मानी जाती है, जैसे कार्बन का आप valency जानते हैं चार होता है, ठीक है। अगर किसी के valence she'll में फाइव सिक्स सेवन है तो इनकी valency ये फाइव सिक्स सेवन नहीं होती है, क्योंकि अगर पांच है इनको बनना किनके जैसा है, ऑक्टेव की तरह, मतलब valence she'll में आठ इलेक्ट्रॉन हो तो फाइव माइनस एट कर दीजिए, कितना आ जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, तो इसकी valency कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। ऐसे ही किसी के valence she'll में सिक्स है तो फाइव माइनस एट कर दीजिए, सॉरी सिक्स माइनस एट कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, माइनस टू, तो इसकी valency कितनी हो जाएगी, टू। और ऐसे किसी के valence she'll में सेवन इलेक्ट्रॉन है तो उसकी valency सेवन नहीं होगी, बल्कि सेवन माइनस एट करेंगे और हो जाएगा valency वन। मतलब वन टू थ्री है valence she'll में या चार है तो उसकी valency वही कहलाती है, लेकिन फाइव सिक्स सेवन के केस में उनकी valency हम क्या करते हैं, माइनस एट करके इक्वल टू करते हैं तो valency आती है। मतलब कभी भी valency चार से ऊपर नहीं होती है, इस चीज को आप समझ लीजिए। तो I hope कि आपको valency क्या होता है, किस तरह से बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, क्यों बॉन्ड फॉर्मेशन होने के कंडीशंस में एक एलिमेंट लेन देन करते हैं, ये सारी चीजें मैंने आपको समझा दिया है। मैं अपने नेक्स्ट video में आपको valency कैलकुलेट करना वन बाय वन ट्वेंटी एलिमेंट्स का समझाऊंगा। शुरू के ट्वेंटी एलिमेंट्स का valency कैसे निकालते हैं उसके बारे में मैं आपको वन बाय वन बताऊंगा। तो अगर आपको valency के बारे में कुछ न कुछ सीखने को अगर मिला है, आप हमें ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि मेरा ये video आपको कैसा लगा। So thank you so much for watching this video and have a nice day.